छप्पन साल के बुज़ुर्ग मुल्ला, जिन्हें सुपरस्टार आमिर खान कहा जाता है, उसने अब अपनी दूसरी पत्नी किरण राव को भी तलाक दे दिया है। पहली शादी रीना दत्ता से हुई थी। करीब 16 साल तक साथ रहे। रीना की उम्र ढलते ही 2002 में दोनों का तलाक हो गया। इसके बाद 2005 में जवान हसीन किरण राव से शादी कर ली। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आमिर खान किरण राव से तलाक ले रहे हैं। तलाक पर आमिर और किरण ने ऑफिशियल स्टेटमेंट भी जारी कर दिया है। कमाल है, बहुत बड़ा एहसान कर दिया किरण राव पर। लेकिन पहले ये एहसान रीना दत्ता पर हो चुका है। रीना के प्यार में आमिर इतने पागल हो गए थे कि उन्होंने अपने खून से लेटर लिखकर अपने प्यार का इजहार किया था। बस रीना भी खत पढ़कर पागल हो गई, दीवानी हो गई। सोचा उसका आमिर ही उसका सच्चा प्रेमी है। शादी हुई, दो बच्चे हुए। ये धर्मनिरपेक्ष विवाह था। बच्चों के नाम भी सेकुलर रखे गए। एक का नाम जुनैद और एक का नाम ईरा। फिर दिल आ गया किरण राव पर और आमिर खान ने कहा कि हमने एक दूसरे को डेट किया, हम साथ भी रहे। फिर मुझे एहसास हुआ कि किरण के बिना अपनी लाइफ के बारे में सोच भी नहीं सकता। फिर मैंने अपने रिश्ते को नाम दिया, शादी कर ली और एक बच्चा किया। उसे भी सेकुलर नाम दिया, आज़ाद खान। अब एक बीवी से कई कई बच्चे पैदा करना, उन्हें अल्लाह की देन बताना तो गरीब मुल्लाओं का काम है। तो अमीर मुल्ला तो अलग अलग बीवी से कई कई बच्चे पैदा करते हैं और लोग इन्हें सुपरस्टार कहते हैं। रीना से बच्चे पैदा किए, उसे छोड़ दिया। फिर किरण से बच्चे पैदा किए, फिर उसे भी छोड़ दिया। अब नेम फेम की भूखी किसी और हिंदू सिख जैन की लड़की को खून से खत लिख देगा, वो भी पागल हो जाएगी कि मेरा आमिर ही, मेरा अब्दुल ही मेरा सच्चा प्रेमी है। दोस्तों, ये कोई कहानी नहीं है और ना ही किस्सा है। थोड़े दिन पहले टीना डाबी भी इस जंजाल से बाहर आई थी। ये किसी रीना, टीना या किरण राव की बात नहीं है, ये एक एजेंडा है। कभी संगीता बिजलानी भी पागल हो गई थी। उसने अजहरुद्दीन से प्यार को बहुत ईमानदारी से निभाया, ये जानते हुए भी कि अजहरुद्दीन शादीशुदा और दो बच्चों का बाप है। खैर, संगीता ने अजहरुद्दीन के साथ कई बच्चे पैदा किए और जैसे ही संगीता की उम्र ढलान की ओर चला तो रिश्ता भी तलाक की ओर चल पड़ा, क्योंकि अजहरुद्दीन को अब नई लड़की चाहिए थी। इसी तरह सैफ अली खान को भी कभी अमृता की मुस्कान बहुत पसंद थी। दोनों के दो बच्चे हुए। जब तक अमृता जवान रही, रिश्ता रहा, लेकिन जैसे ही अमृता ने उम्र की दहलीज पार की, सैफ अली खान घोड़े पर बैठ गया और मन करीना कपूर पर आ गया। अमृता को तलाक दे दिया। आज उन सेकुलर बच्चों, लड़की सारा और बेटे अब्राहम का बाप सैफ अली खान है और मां अमृता का जीवन अंधकार में है। इधर करीना से तैमूर पैदा हो चुका है, लेकिन तैमूर की मां ही कब तक खैर मनाएगी।
कुछ समय पहले गौरी से शादी करने के बाद शाहरुख खान ने कहा था, मैंने शादीशुदा और अंग्रेज़ महिलाओं से प्यार करने को अपनी कला और पेशा बना लिया है। मैं उनका पीछा करता हूँ, वो कहीं भी हों, मैं उन्हें हासिल कर लेता हूँ। ये किस्सा नहीं है, एक कहानी नहीं है, बल्कि एक उदाहरण है। कभी पायल नाथ भी उमर अब्दुल्ला को देखकर पागल हो गई थी। उसने भी सोचा कि उसका उमर उसे ताउम्र रिश्ता निभाएगा। उस समय पायल को कोई पछतावा नहीं हुआ था। वो इस नए बदलाव के लिए तैयार थी और जल्द ही अपना घर बसाने में व्यस्त हो गईं। समय ने उड़ान भरी। उमर अब्दुल्ला ने पायल नाथ से बच्चे पैदा किए और तलाक दे दिया। पायल नाथ आज दर दर भटक रही हैं। एक समय अरबाज खान को देखकर मलाइका अरोरा भी दीवानी हो गई थी, लेकिन जब उसकी उम्र ढली तो उनका तलाक हो गया। इन दोनों का एक बेटा है, चौदह साल का, सेकुलर नाम है अरहान खान। उसका मजहब क्या रहेगा वो सभी को पता है। कभी दिल्ली की मुख्यमंत्री रही शीला दीक्षित की बेटी लतिका ने भी उन्नीस सौ छियानवे में सैयद मोहम्मद इमरान से शादी की थी। बड़े घर से थी, सोचा धर्म मजहब सब बकवास की बातें हैं, इंसान को सेकुलर होना चाहिए। पर जैसे ही उसकी उम्र ढली, इमरान ने लतिका पर जुल्म ढाने शुरू कर दिए और यहाँ तक कि जान लेने की भी कोशिश की, जैसा कि कोर्ट में आरोप है। एक बड़ी माँ की बेटी और एक बड़े नेता की बहन कुछ ना कर सकी और तलाक लेकर चुपचाप घर बैठ गई। इसी तरह कभी असम की कांग्रेस विधायक रूमीनाथ ने जुलाई 2012 में अपने पहले पति डॉक्टर राकेश कुमार सिंह को तलाक देकर समाज कल्याण विभाग के लोअर डिवीजन असिस्टेंट के पद पर तैनात जाकिर से शादी कर ली। आज रूमी के शरीर पर कई जख्म और चोट के निशान हैं। रूमी का आरोप है कि पैसों की जरूरत पूरी नहीं कर पाने की वजह से जाकिर अक्सर उसे पीटता रहता था। नेशनल शूटर तारा शाहदेव के आँसू सबने मीडिया के सामने देखे थे। वो किस तरह से अपने पति राकिबुल हसन खान की प्रताड़ना के किस्से सुना रही थीं, जिसने उसे रंजीत कोहली बनकर शादी की और मुस्लिम बनाने की कोशिश भी की। ये गिने चुने कुछ वो उदाहरण हैं जो सबके सामने हैं, वरना वो खबरें, वो उदाहरण तो अखबार में रोज छपते हैं, जिनमें किसी रिया, प्रिया, नेहा की लाश कहीं गड्ढे में, कहीं सूटकेस में, कहीं खेत में दबी मिलती है, या फिर दिन दहाड़े कोई तौसीफ गोली से उड़ा देता है, कोई अब्दुल गला रेत देता है और वो टीना की तरह पछतावा भी नहीं कर पाती। बेशक किरण राव आज अलग होकर रह लेंगी, वहीं संगीता बिजलानी, मलाइका अरोरा, अमृता सिंह जानी मानी अभिनेत्रियाँ जो ऐसे जंजाल से निकलकर बाहर आई हैं, वरना मजहब से बाहर वापसी के तो सारे दरवाजे बंद होते हैं और एक गेट खुलता है और वो जाता है सीधा कब्रिस्तान।
बेशक प्रेम के शुरुआती दिनों में गैर मुस्लिम लड़की के लिए नमाज पढ़ना कबूल हो, बुर्का पहनना कबूल हो, ईद बकरीद रमज़ान सभी कबूल हो, पर अपनी बेटी की शादी उसकी सगी बुआ, ताऊ, चाचा के लड़के से कबूल नहीं कर पाई। अपनी आंखों के सामने किसी बेबस पशु की गर्दन पर वार देखना कबूल नहीं कर पाई। तब पछतावा होता है, ग्लानि होती है, लेकिन तब जिंदगी बदल चुकी होती है। सांस तो होती है, लेकिन सपने और जज्बा मर चुका होता है। आज किरण राव अलग रह लेंगी, लेकिन जब यही काम एक बेरोजगार निम्न व मध्यम वर्ग की लड़की यही चाहत, यही सपने लेकर करती है, तो बाद में उसे तलाक मिलता है, तो वो क्या करे? दर दर की ठोकरें खाए या फिर उसके पास भीख या वैश्यावृत्ति, दो ही रास्ते बचते हैं। इसलिए हे सेकुलर लड़कियों, आप उनके लिए प्रेम की वस्तु नहीं हैं, उनके एजेंडे की चीज़ है। वो सिर्फ आपसे शादी बच्चे पैदा करने के लिए करते हैं, ताकि अपनी संख्या बढ़ाई जा सके और हिंदुओं या गैर मुस्लिमों की संख्या कम की जा सके। दोस्तों, हमारी आपसे यही अपील है कि इस वीडियो को लाइक करने के साथ-साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, क्योंकि जागरूकता फैलाने से ही फैलती है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल अखंड हिंद को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका साथ भी बहुत ज़रूरी है। आपने वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।